कई लोग ये तर्क देते हैं कि Awadhi, ब्रज, Bhojpuri, बुंदेली शब्दों की बहुत नजदीकी है, एक ही वृहद परिवार है, तो इन्हें हिंदी की बोलियां क्यों ना कहा जाए, क्यों अलग से भाषा की मान्यता दी जाए?
हाँ। जी जी। हाँ, शब्दों की नज़दीकी है, क्योंकि ये जो इन भाषाओं में जो शब्द हैं वो इस बात के प्रमाण हैं कि इन अलग-अलग भाषाओं के लोगों का आपस में संवाद होता रहा है। तो शब्दों की नज़दीकी कोई ऐसा नहीं है कि हिंदी की Bhojpuri के साथ है या Awadhi की Bhojpuri के साथ है। आप बंगला की भी देखेंगे, लेकिन शब्दों की नज़दीकी के कारण आप बंगला को बोली नहीं बोलते, उड़िया को बोली नहीं बोलते। अब मैथिली आठवीं अनुसूची में है, आप उसको बोली नहीं बोलते, गुजराती को आप बोली नहीं बोलते, मराठी को आप बोली नहीं बोलते। ये सारी आर्य भाषाओं की जो है भाषाएं हैं, इनमें शब्दों की नज़दीकी है। और तो और दक्षिण भारत की भाषाओं में भी संस्कृत के शब्द वैसे ही मिलेंगे जैसे हिंदी में मिल रहे हैं, लेकिन वे भाषाएं अलग हैं। तो शब्दों की नज़दीकी इस बात का प्रमाण नहीं है कि ये ये तर्क जो है ठीक नहीं है कि शब्द वैसे ही मिल जा रहे हैं दो भाषाओं में, इसलिए ये दोनों भाषाएं एक ही हैं और एक भाषा की बोलियां हैं, यह नहीं कहा जा सकता। भाषा निश्चित करने का जो बड़ा आधार होता है वो व्याकरण है। व्याकरण के आधार पर क्रियापद और शब्दों के साथ जो पूरे वाक्य में व्यवहार होता है वो अलग है। Awadhi का अलग है, Bhojpuri का अलग है, मैथिली का अलग है, राजस्थानी का अलग है। इस आधार पर कहा जाता है कि ये जो है बोलियां नहीं भाषाएं हैं। और इस पर बहुत सुंदर हिंदी का व्याकरण लिखने वाले जो विद्वान हैं उनका नाम है किशोरी दास वाजपेयी। उन्होंने लिखा है हिंदी शब्दानुशासन। तो उसका जो पहला संस्करण लिखा तो उन्होंने भी माना था कि ये Awadhi, ब्रजी, बुंदेली और Bhojpuri ये सब हिंदी की बोलियां हैं। लेकिन जब दूसरा संस्करण उसका आया तो उन्होंने जोड़ दिया कि ये मेरी मान्यता गलत थी, ये सब अलग भाषाएं ही हैं। अगर हम इनको अलग भाषाएं ना कह के बोलियां कहते हैं तो हमें उड़िया, बंगला और गुजराती को भी हिंदी की बोलियां ही कहना चाहिए। तो ये गलत है, भाषा वैज्ञानिक आधार पर ये गलत है। लिंग्विस्टिक अप्रोच यही कहता है कि Awadhi, Bhojpuri, मैथिली आदि आदि भाषाएं स्वतंत्र भाषाएं हैं, हिंदी की बोलियां नहीं हैं।
अगर ये स्वतंत्र भाषाएं हैं जैसा आपका तर्क है, दावा है, तो इनकी अस्मिता को लेकर, आठवीं अनुसूची को लेकर अभी तक चीज़ें इतनी मुखर क्यों नहीं हुई? ये मेरा आप दोनों से सवाल है।
अब मुखर जैसी चीज़ें इसलिए दिख रही हैं क्योंकि माध्यम हमारे पास अब बहुत आ गए हैं। मेरे पास कुछ एक उदाहरण हैं इसके। मसलन पहला जो ठीक ठाक अगर मुझे याद है तो छप्पन सत्तावन में पहली बार Bhojpuri को लेकर समन्वित प्रयास एक अखिल भारतीय Bhojpuri सम्मेलन में ये बात उठी थी। और उसके बाद इसको सीधे मैं आता हूँ चौहत्तर में भी एक बड़ी अमरेंद्र सर उस पर और रोशनी डाल सकते हैं। हिंदी के बड़े साहित्यकार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने पटना में जब अखिल भारतीय Bhojpuri सम्मेलन हुआ उसकी अध्यक्षता वो कर रहे थे, चौहत्तर पचहत्तर की बात है। वहाँ ये सारी चीज़ें उन्होंने देखी और पीछे वो एक ऐतिहासिक गलती अपनी मानते हुए उसने उसने बयान दिया उन्होंने उसमें। तो मैं बता दूं कि ये Bhojpuri को नहीं आने देने में उन लोगों को माना जाता है। कई लोग कहते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का भी एक हाथ था, साहित्य अकेडमी में थे तो बहुत मान्यता नहीं दे रहे थे। चौहत्तर पचहत्तर में जब ये अध्यक्षता कर रहे हैं उस सम्मेलन की, तो उन्होंने इस बात को एडमिट किया कि अगर बाण भट्ट की आत्मकथा मैंने Bhojpuri में लिखी होती अपनी ज़बान में तो शायद कहीं बेहतर होता। और ये चीज़ है कि आवाज़ उठ रही थी लगातार और छोटे छोटे पॉकेट्स में उठ रही थी। सारण Bhojpuri, सारण जिला Bhojpuri सम्मेलन है, बनारस के कुछ सेंटर पे है, गोपालगंज में 1948 का एक जो मेरा गृह जिला है वहाँ पे राहुल संकृत्यायन अध्यक्षता करते हैं, 1948 की बात है। तो सोचिए आवाज़ें उठ रही थी, दरअसल हमारी नज़र उस तक नहीं जा रही थी। ये जो भाव है ना कि ये Bhojpuri के साथ तो एक बड़ी दुश्वारी मैं मानता हूँ कि ये माइग्रेशन चूंकि बहुत हुआ तो इसके आर्ट फॉर्म को भी लेके भिखारी ठाकुर को बहुत समय तक जूझना पड़ा, नचनियों का फॉर्म है, इस तरीके की बात कह के जो हीन हीनता बोध जो पैदा किया गया, इसलिए हमारी आवाज़ों को सुना ही नहीं गया। अब चूंकि ओपन फोरम है तो पिछले बीस एक सालों में, पच्चीस सालों में जो आवाज़ें दिख रही हैं आपको, वो आवाज़ें तब छोटे पॉकेट्स में थी, अब सेंटर में लड़ रही हैं। डॉक्टर प्रभुनाथ सिंह ने शुरू किया जंतर मंतर पे हमला बोलो, और अब लगातार चीज़ें हो रही हैं, अलग अलग संस्थाएं, अलग अलग लोग लगे हुए हैं और अब आवाज़ें आनी शुरू हो गई हैं।